Hi everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर। तो इसके लिए एक पैन में मैं ले रही हूँ दो बड़े चम्मच के करीब ऑयल, और ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका। तो इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ खड़े मसाले। तो खड़े मसाले मेरे पास है चार से पाँच लौंग, चार से पाँच काली मिर्च और एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा। उसके बाद प्याज डाल के मैं इसको लाल होने तक अच्छे से पकाऊंगी। और इसके बाद अब मैं इसमें थोड़े से काजू डाल रही हूँ और उसके बाद दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल रही हूँ। इसके बाद टमाटर डाल के हम इसे अच्छे से पकाएंगे और इसमें अब थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालेंगे ताकि ये टमाटर हमारी अच्छे से इसमें गल जाए। तो अब ये हमारा अच्छे से पक रहा है। तो इधर एक बाउल में मैं दो बड़े चम्मच के करीब दही ले रही हूँ और इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा देगी मिर्च डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें थोड़ी सी पनीर डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारी अच्छे से इधर मिक्स हो गई है। तो इसके बाद ये हमने जो टमाटर और प्याज को पकाया था वो भी हमारा अच्छे से रेडी हो चुका। अब इसमें मैं धनिया के कुछ डंठल डाल रही हूँ। अब ये हमारा रेडी हो चुका है। तो इसका अब हमें अच्छा सा एक पेस्ट तैयार कर लेना है। तो अब मैं इसे मिक्सी में डाल रही हूँ और डाल के इसका अच्छा सा जितना फाइन हो सके हमें पेस्ट इसका तैयार कर लेना है। तो पेस्ट हमारा रेडी हो चुका है। तो दो बड़े चम्मच के करीब मैं ऑयल ले रही हूँ एक पैन में। उसके बाद जीरा डालूंगी। जीरा डालने के बाद जो हमने पेस्ट बनाया है उसको डाल के हमें अच्छे से इसको पका लेना है। अब इसके बाद मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा paneer masala डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। अब इसके बाद जो हमने पनीर को दही में मिक्स करके रखा था उसे अब इसमें डालेंगे और डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसको मिक्स करने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा दूध डाल रही हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो आप डालिए, नहीं पसंद तो कोई बात नहीं, आप नहीं भी डाल सकते। मुझे पसंद तो मैं इसलिए इसमें थोड़ा सा दूध डाल रही हूँ। अब इसे मैं ढक के पाँच मिनट के लिए ऐसे ही पका लेना है। और देखिए कितना अच्छा कलर आया है पनीर में हमारी। तो अब मैं इसमें ऊपर से थोड़ी कसूरी मेथी डाल रही हूँ और थोड़ा सा हरा धनिया भी इसके ऊपर से डालेंगे। अब पनीर हमारी रेडी हो चुकी है। तो इसके बाद एक पैन में मैं एक चम्मच देसी घी ले रही हूँ और इसमें थोड़ी सी अदरक डालूंगी और एक हरी मिर्च डालूंगी और इसके बाद मैं इसे पनीर में डाल दूंगी। और अब मैं इसे आपको बाहर निकाल के दिखा रही हूँ। देखिए पनीर हमारी कितनी अच्छी बनी है। आपको पनीर कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.